हज पर जाने वाले जायरीनों के लिए अब हज सस्ता हो गया है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए सेैय्यद ज़फ़र इस्लाम साहब मौजूद हैं। आप राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं भारतीय जनता पार्टी के। सबसे पहले मुझे दो तीन चीज़ें बताइए और कैसे देख रहे हैं सरकार के इस कदम को?
देखिए, बहुत अच्छा कदम है। जब हम हमारी सरकार कहती है बार बार कि सबका साथ, सबके लिए प्रयास, सबके लिए विकास, तो उसी का उदाहरण देते हुए मैं आज कहना चाहता हूँ कि जो हमारी सरकार ने लिया है, हमारे जो मंत्री स्मृति जी ने जो फैसला लिया है आदरणीय प्रधानमंत्री जी की अगुवाई में, ये बहुत अच्छा फैसला है। इससे तीन चार चीज़ें बहुत अच्छी होगी। पहली बात कि जो भार पड़ता था सभी अप्लाई करने वालों के लिए कि हर बार अप्लाई करते थे उनको पैसा देना पड़ता था, वो वो वेव ऑफ कर दिया गया है।
तीन सौ रुपये बेवफ कर दी। जी जी।
दूसरी बात कि महिला जो बिना महरम के जाना चाहती थी वो नहीं जा सकती थी, अब वो जा सकती हैं, अकेले भी जा सकती हैं। दूसरी बात कि पचास हज़ार रुपये और कम कर दिए, बहुत बड़ी राहत हो हाजियों के लिए। और जो जो तीस परसेंट जो बाहर वालों को देते थे, प्राइवेट वालों को, अब उसको घटा के बीस परसेंट कर दिया गया। ये भी एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है और इससे सिर्फ और सिर्फ जो फ़ायदा होगा एक हाजी को होगा। मुझे ऐसा और भी पता चला है कि जो है इस वक्त की सरकार ने वहाँ के रहने वाले हाजियों के लिए भी बहुत अच्छा इंतज़ाम किया है और जो बेस्ट से बेस्ट इंतज़ाम हो सकता है वो करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि हमारे हाजी जो भाई जो जाते हैं उनमें प्राथमिकता दी, दी जाएगी बुज़ुर्गों को, और R T P C R की जो कॉस्ट है वो भी जो है पूरे तौर से सरकार बियर करेगी और वहाँ पर भी जो रहने का बेहतर इंतज़ाम किया जाएगा ताकि उनके हर तरह की सुविधाएं हो और कोई तकलीफ ना हो।
आखिरी सवाल मैं आपसे लेना चाहूंगा। विपक्ष ने आरोप ये लगाया कि भाई अब तक देर क्यों कर दी, नवंबर दिसंबर में जो फॉर्म आ जाने चाहिए थे, फरवरी चल रही है, आप इतनी लेट लतीफ़ी कर रहे हैं, उनके आरोपों का क्या जवाब है?
देखिए, विपक्ष के पास कोई मुद्दा ही नहीं रहता है। एक आम नागरिक जो मुस्लिम नागरिक उससे पूछे बहुत खुश है कि ऐसे जो कदम लिए जाते हैं उससे फ़ायदा होगा। एप्लीकेशन दो दिन बाद होती है, दो दिन पहले, उससे ये सब सिर्फ मुद्दा बनाने का मुद्दा है। असल जो बेनिफिट है, जाना तो उसी वक्त है जब बकरीद के समय, और उसी वक्त जब हज होता है तभी जाना है, उससे पहले थोड़ी कोई चला जाएगा। तब जाने के समय में सब कुछ सही से होगा। एम्बार्केशन पॉइंट 25 बनाए गए हैं और उसके बारे में पूछा जाएगा कि कहाँ से आप जाना चाहते हैं। ऐसी सुविधा कहाँ होती थी।
ठीक है, चलिए वक्त देने के लिए बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
तो साफ तौर पर आप सेैय्यद ज़फ़र इस्लाम साहब को सुन रहे हैं, जिनका ये कहना है कि सरकार ने हज यात्रियों को बहुत ही सहूलियत और रियायत दी है। कैमरा पर्सन जस्सी के साथ मोहित शुक्ला, tehzeeb tv, दिल्ली।